इस आदमी की फोटो को ध्यान से देखिए, इसी की वजह से आज पूरी अर्थ Survive कर रही है। अगर ये नहीं होता तो आज हम फिर से स्टोन एज में चले गए होते। मगर इस आदमी ने किया क्या था? सिर्फ कुछ rubber प्लांट के सीड्स स्मगल करके Brazil से asia लेकर आया था। साउथ अमेरिका में और पर्टिकुलरली Brazil के अंदर ही rubber प्लांट्स पाए जाते थे लेट नाइनटीन century में, और साउथ अमेरिका की पूरे वर्ल्ड की rubber इंडस्ट्री पर monoply थी। और उस समय rubber का सबसे बड़ा यूज डिस्कवर हुआ था tyres के अंदर, चाहे वो कार के tyres हो या फिर प्लेन के tyres हो। Britishers इस monoply को तोड़ना चाहते थे, इसलिए उन्होंने sir henry alexander wickham को बोला कि Brazil से किसी तरह rubber प्लांट की सीड स्मगल करके लाओ, और उन्होंने लगभग सत्तर हजार सीड्स को स्मगल किया, शिप में रखकर लेकर आए और Britishers को दिया। बाद में इन सीड से पैंतीस साल तक rubber प्लांटेशन करने की कोशिश की गई एशियन कंट्रीज में, पर्टिकुलरली Sri Lanka में और malaysia में। धीरे धीरे asia में rubber प्लांटेशन सक्सेसफुल होने लगा और सारी एशियन कंट्रीज ने rubber ग्रो करना शुरू कर दिया। इधर दूसरी तरफ Brazil में एक deadly fungus ने rubber प्लांट्स पर अटैक किया और Brazil की पूरी rubber प्लांटेशन को धीरे धीरे खा गया। मगर क्योंकि लकीली asia ने तब तक rubber प्लांटेशन डेवलप कर लिया था, इसलिए वर्ल्ड में rubber की सप्लाई रुकी नहीं। Rubber वर्ल्ड के लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट है और Brazil के अंदर rubber कैसे डिस्ट्रॉय हो गया था, इसकी पूरी कहानी मैंने इस वीडियो में बताई, इसका लिंक कमेंट्स में है।